अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel, it's Humble Ahmed here again. Well guys, हम लोगों ने ये एक फाइव किलोवाट का सिस्टम install किया है। रिमोट एरिया है, रिमोट साइट है। इस पर हमने Jinko three hundred thirty five watts के बीस पैनल यूज़ किए हैं। दस दस पैनल की स्ट्रिंग बनाई है, जिसके voltage approx V O C जो है वो फोर हंड्रेड टेन है और वी एम पी इसके तकरीबन थ्री हंड्रेड सिक्सटी है। इस वक्त मगरिब का टाइम हो रहा है और जनरेशन तो बिल्कुल नहीं आ रही होगी अभी। ये है Jinko three hundred thirty five watts. अच्छा, ये आयरन स्ट्रक्चर हमने आयरन स्ट्रक्चर माउंट किया है। इस पर बेस पर हमने सिक्सटीन गेज का हमने आयरन इस्तेमाल किया है। सफाई के लेडर इसमें बना दिए हमने कि इस पर चढ़कर पाइप से या किसी झाड़ू वगैरह से, बड़ी झाड़ू से सफाई हो सके। और यहाँ पे हमने अर्थिंग भी install की है, क्योंकि ये कंटेनर्स में हमें लाइट्स ऑन करनी थी और हमारा बैड एक्सपीरियंस रहा है। टंडो आदम की एक साइड पर हमें एक्सीडेंट हुआ था, एक्सीडेंट आउटपुट पे हुआ था, हमारी गलती से नहीं, कोई शॉर्ट सर्किट हुआ था जिसकी वजह से कंटेनर में करंट आ गया था। तो हमने इसको प्रॉपरली इसको कंटेनर को हमने अर्थिंग करने के बाद प्रोटेक्शन से कर दिया है। दोनों कंटेनर्स पे हमने अपने अर्थ को अर्थ से प्रोटेक्शन की है। ये हमारी अर्थिंग की डी बी है। अभी हम अर्थिंग रिजल्ट चेक कर रहे हैं कि हमारे पास अर्थिंग रेजिस्टेंस कितनी आ रही है। अच्छा, जो अर्थिंग रेजिस्टेंस आ रही है हमारे पास वो आ रही है लेस देन वन ओम आ रही है, बल्कि लेस देन थ्री ओम आ रही है। Zero point two two constant है अल्हम्दुलिल्लाह। प्रॉपर हमने अर्थिंग चेक की है मेकर से, तो जो रेजिस्टेंस आ रही है वो अल्हम्दुलिल्लाह लेस देन वन ओम आ रही है। नेपरा की requirement less than five ohm है, लेकिन हमारे पास जो रेजिस्टेंस आ रही है लेस देन वन ओम आ रही है, which is really good. अच्छा, यहाँ पे हमने जो inverter install किया वो मैं आपको दिखा देता हूँ। वेल एज I said, ये हमने कंटेनर्स में ACs के कनेक्शन के लिए और दूसरे इक्विपमेंट के करंट के लिए हमने ये install किया है। यहाँ पे यहाँ पे हमने चार बैटरीज लगाई हैं, T X three thousand Phoenix two eighty amperes, और इसमें inverter install किया है Nitrox फाइव किलो वाट। जो नीचे डी बी है ये डी सी की डी बी है, इस पर हमने Mitsubishi one hundred twenty five amperes का ब्रेकर लगाया है बैटरी बैंक के ऊपर, ए सी डी सी ब्रेकर है। और पी वी पर हमने ब्रेकर्स लगाए श्नाइडर के I C sixty N six sixty three amperes के ब्रेकर लगाए, थाउजेंड वोल्ट डी सी, ये प्योर डी सी ब्रेकर है। और ए सी साइड पर ये डी सी की डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स है और ये हमारी ए सी की डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स है, जिस पे हमने एक चेंज ओवर इंस्टॉल कर दिया कि ये इन केस रात में या दिन में कभी सोलर इनको आउटपुट नहीं दे पाता है कोई फॉल्ट की वजह से या बादल की वजह से या किसी और वजह से, तो ये जेनसेट इंस्टॉल स्टार्ट करके इसी पैनल के यूटिलाइज़ करते हुए आउटपुट दे सकें। चेंज ओवर लगाया है और उसके साथ हमने एम्पेयर मीटर लगाया है टेंस का, और ये वोल्ट मीटर है। ग्रीन हमने सोलर पे लगाया है, रेड हमने जेनसेट पे लगाया है। ये सीटी है, करंट को एम्पेयर्स को सेंस करके ये आउटपुट देती है हमारे एम्पेयर मीटर को, जो हमें बता रहा होता है कि एम्पेयर का लोड कितना चल रहा है। ये हमारी ब्रेकर्स हैं, A C breaker six three ampere का ब्रेकर हमने लगाया है इनपुट के ऊपर जेनसेट की, जो जेनसेट अभी इसके कनेक्शन नहीं किए, जैसे ही जेनसेट का यहाँ पे देना चाहेंगे, इंस्टॉल करना चाहेंगे तो इस पर इनपुट दे देंगे तो ये जेनसेट इसी के साथ ऑन हो जाएगा। और इस पर दो ब्रेकर्स लगाए हमने, एक लगाया सोलर के आउटपुट पे और एक लगाया चेंज ओवर के आउटपुट के ऊपर। तो एक इजाफी ब्रेकर लगाया ज़्यादा प्रोटेक्शन के लिए। अच्छा, ये हमारा Nitrox है। इस सिस्टम को चलते हुए तकरीबन चार से पाँच रोज़ हो चुके हैं और ज़बरदस्त। अभी मगरिब के बाद का टाइम है, वोल्टेज हमारे पास अभी भी आ रहे हैं थ्री हंड्रेड प्लस दोनों पीवीज पर, दोनों स्ट्रिंग्स पर। आज की generation six point one kilowatt है। एक दो तीन चार पाँच, आज ये पाँचवा रोज़ था सिस्टम को इंस्टॉल किए हुए। लोड प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूट, आगे से लोड चला नहीं है, जिसकी वजह से जितना लोड चला है उतनी ही जनरेशन दी है इसने। अब ये कंटेनर में चार एसीज हैं, जिसमें दो एसीज चलाए जा सकते हैं दिन के अंदर पीक आवर्स में। और एज ए सेट कि ग्रिड या जेनसेट यहाँ पे अरेंज है नहीं है इस वक्त, तो इसलिए उसके कनेक्शन भी नहीं है और उसकी यूजेस भी नहीं है। जो लोड चला है इनका वो तकरीबन आज चला है कोई साढ़े पाँच किलो वाट, जनरेशन हमारी ज़्यादा है।
वेल गाइस, अगर आपको आपके सजेशन हमारे लिए बहुत वैल्यू रखते हैं और हमें खुशी होगी कि हम अगर अपने काम में मज़ीद बेहतरी ला पाएँ आपके सजेशंस पर। और क्रिटिसिज्म तो हम बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं क्योंकि वो हमारी स्ट्रेंथ है, क्योंकि वो हमें बहुत जल्दी जो है हमारी गलतियों से आगाही मिल जाती है हमें। और गाइस, जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी अब न्यू आने वाली वीडियोस के जो नोटिफिकेशन हैं उनको मिलते रहें नोटिफिकेशन बार में। Thanks guys, thanks for watching. अस्सलाम वालेकुम। Thanks guys, अस्सलाम वालेकुम। हमज़ा, आप क्या कर रहे हैं?
बाबा।